तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल दनेश लवल में दोस्तों आज का जो वीडियो है वह है विटामिन से सम्मंदित महत्पून तत्य के बारे में जो कि मैं आप लोगों को डीटेल में बताऊंगा और उसके बाद इससे रिलेटेड मैं प्रशन भी ले सके तो आज का मैं वीटियो सुरू करता हूँ आज का जो वीडियो है पहला विटामिन ए माब के बीतामिन ए मैं क्या है तो विटामिन एक रसानिक नाम बोला जाता है रेटिन याद रखी करांशा कूश्ट है काभी बार एक्जामिं क्यों पूछा गिए और इससे होने वाले कमी से रोग होने तो रतौंदी होता है आँखों का सुस्क होना हो जाता है और इसका अस्त्रोत विटामिन A का अस्त्रोत है क्या खाने पे विटामिन A आपके सरीर में मौझूद हो जाएगा तो गाजर, पपीता, पका हुआ आम और हरी पतेदार सबजियां और विटामिन A का संसलेशन जो होता है वह यकृत में होता है ये भी आप याद रखेंगे कहा होता है यकृत में ठीक यकृत के द्वारा और केरोटीन विटामिन A के नि अब चलते हैं विटामिन B1 के तरब, B complex बोला जाता है जिसे तो विटामिन B1, विटामिन B1 का रसानिक नाम क्या है तो यह है थाइमीन, याद रखेंगा थाइमीन और इसे कमी से रोग होता है कौन सा रोग तो बैरी बैरी रोग होता है इसके कमी से यह आप याद कभी कभी जहां में यह भी पुछा जाता है कि विटामिन B1 का स्त्रोथ कहां से मिल सकता है तो तीन ओप्षन दे देंगे नहीं का एक ओप्षन दे दिया जाता है होने का तो यह आप याद रख सकते हैं और कर्वहाइड्रेट के उपाचायन में मदद करती है विटामिन B1 यह भी आप याद रखेंगे इसकी कमी से बैरी बैरी नामक रोग हो जाता है पालीस के चावल खाने से क्योंकि उनमें विटामिन B1 की कमी होती है यह भी आप याद रखेंगे पालीस किया हूँवा चावल जब भी हम लोग खाएंगे तो उससे पुरा धोके खाएंगे क्य अब चलते हैं अगले वीटामिन की ओर विटामिन B2 वीटामिन B2 का रसायनिक नाम क्या है तो राइवो फलेबीन याद रखेगा राइवो फलेबीन विटामिन B2 का नाम है और इससे कमी से होने वाला रोग जो है तचा तचा अपड़ जाता है आखों का रोग होता है इसका अस्त्रोद जो है अंडा है दूद है हरी सबजियां है अब चलते हैं विटामिन B3 की ओर विटामिन B3 का रसानिक नाम क्या है तो इसका रसानिक नाम है पेंटो थेनिक अमल यह आप याद रखेंगे पेंटो थेनिक अमल विटामिन B3 का रसानिक नाम है और कमी से ओने वाला रोग जो है पैरों में जलन बाल सफेद होना देखते हैं बच्चों के जो बाल सफेद हो जाते हैं तो यह विटामिन B3 का ही कारण होता है यह आप याद रखेंगे ठीक और इसके अस्तरोत कहां है तो कहां से प्राप्ट होते हैं तो मास दूद टमाटर अंग मुंग फली से अब चलते हैं vitamin B5 की ओर vitamin B5 बहुत ही important है क्योंकि यह nicotinamide यानि नियासीन इससे बीमारी उत्पन होती है इसकी कमी से नियासीन बीमारी उत्पन होती है काफी बार एकजाम में कोशन पुछा जाता है जिसे nicotinamide भी कहा जाता है और कमी से होने वाला रोग जो है मांसिक विकार यानि पेलगरा रोग हो जाता है नामक रोग जिसमें जीव लाल हो जाती है और उस पर छोटे छोटे दाने निकल आते हैं ठीक और अस्तरोत कहां से है इसे vitamin B5 कहां से प्राप्त किया जा सकता है तो मास मुंग फली और आलू खा कर अब देखते हैं vitamin B6 तो इसका रहाचानिक नाम क्या है पाईरो डॉक्सीन वीटामिन बीवीच का रहासानिक नाम है पाईरों डॉक्सीन याद रखेंगे आप और कमी से कौनसा रोग होता है तो कमी से होता Apache चारत कहां से प्राप्त कर सकते हैं तो दूद खाकर मांस खाकर सबजी खाकर यह हम प्राप्त कर सकते हैं अब चलते हैं अगले विटामिन की और अगला विटामिन है विटामिन B7 या H vitamin b7 को ही vitamin b कहा जाता है यह आप याद रखेंगे इसका रसाइनिक नाम क्या है तो रसाइनिक नाम है biotin रसाइनिक नाम जितने भी vitamin के हैं वो सभी का आप याद रखेंगे क्योंकि vitamin का रसाइनिक नाम question पूछाएं जाता है इसलिए आप वीटामिन के सभी रसानिक नाम को याद रखेंगे, टाकि आप एक्जाम देने जाये तो कभी भी मिस ना करें। और कमी से कौन सा रोग होता है? तो बालों का गिरना हो जाता है और चर्म कम हो जाएंगे अस्तरोत कहां से है तो इस्ट गेहूं और अंडा खाकर यह दूर किया जा सकता है अब चलते हैं विटामिन B12 की ओर विटामिन B12 का रसानिक नाम क्या है तो विटामिन B12 का रसानिक नाम है साइनो कोबाला मीन याद रखेंगे साइनो कोबाला मीन विटामिन B12 का रसानिक नाम है और कमी से कौन सा रोग होता है तो एनिमिया रोग होता है या पांडू रोग होता है एनिमिया रोग या मांस कलेजी और दूद खाकर यह प्राप्त किया जा सकता है इसमें इसे को बार कोबाल्ट भी कहा जाता है यह आप याद रखेंगे कोबाल्ट होता है इसमें बीटुएल में कोबाल्ट पाया जाता है यह आप याद रखेंगे अब चलते हैं अगले प्रशन की और कोशन इस परकार पुछा जाता है कि कोबाल्ट की इस विटामिन में पाए जाता है तो बीटुवेल में पाए जाता है यह कोशन पुछा गया है अब चलते हैं विटामिन बीटामिन c की और तो विटामिन c का रसानिक नाम क्या है Ascorvic Acid काफी बार एक्जाम में यह भी प्रस्शन कुछे जाते हैं कमी से कौन सा रोग होता है तो इस विटामिन की कमी से आस्करवी रोग हो जाता है जिसमें मसूडे फूल जाते हैं और उनमें खूना रंगता है कभी-कभी देखते होंगे कि आपके दार्ट से खुन आने लगते तो वह विटामिन C की कमी के कारण ही होता है और अस्तरोत कहां से है तो आवला, निम्बू, संत्रा, नारंगी, कच्चा आम, चिकू यानि खटे पदार्थों में विटामिन C पाया जाता है यह आप याद है कि को सबर्जी के धूने या खाना बनाने पर नुश्ठ हो जाता है वह विटामिन C ही यह आप याद रखेंगे इसलिए लोगों को बोला जाता है कि खहना सबजिया था काटे यह थोले उसके बाद न धूने और यह विटामिन तो अच्छा, बालो और मसूरों के स्वास् रखेगा क्योंकि विटामिन सी के कारण ही तो अच्छा जो होता है साफ हो जाता बालों का बालों का गिरना बन हो जाता मसूडों से जो रखता आते हैं वह भी बंद हो जाएंगे अगर जो आपके सरीर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में है अब देखते हैं विटामिन डी तो विटामिन D का रसाइनिक नाम क्या है केलसी फेरोल क्या है केलसी फेरोल यह आप याद रखेंगे विटामिन D का रसाइनिक नाम है और कमी से कौन सा रोग होता है तो इसकी कमी से होता है इस कमी से बच्चों में रिकेट्स यानि सुखा रोग तथा बड़ों में ऑस्टिय तो मालेशिया नामक रोग हो जाता है यह काफी बार एक जाम में कोशन पूछे गए हैं तो याद रखेंगे विटामिन D के कारण ही रिकेट्स रोग होता है बच्चों में और बड़ों में कौन सा रोग हो जाता है तो अस्टियो मलेशिया रोग ठीक और इसे कहां से प्राप होती है यह आप याद रखेंगे अब चलता है विटामिन E का रसानिक नाम क्या है तो टेको फेरोल विटामिन E का रसानिक नाम है और कमी से कौन सा रोग हो जाता है इसकी कमी से इस विटामिन की कमी से पूरुसों में नपुसंकता और इस्तियों में बांचपन का खत्रा ब निक नाम क्या है टेको फैरोल और पुरोसों में नप पूसकता रोग आ जाती है और इसे रेटेट अस्तो अस्तो कहां से मिलेगा तो गेहूं के अंकुर का तेल दूद टमाटर घी दूद मक्षन हरी पत्तिदार सब्जीया खाकर इसे दूर किया जा सकता है और इसे फर्टिल निक दूर पुर्यविक्स के अधिर्टी विटामिन भी कहा जाता है कि यह नंग जनन चम्ता को बढ़ाती है यह आप ने देखा इन बांजपन की कमी से बांजपन होता है तो यह अगर अगर जो सरील में रहेगा तो उसकी जनन चमता जो दूर हो जाती है मनें बढ़ती है अगर ज़्यादा मात्राम रहेगी तो वह दूर किया जा सकता अब देखते हैं विटामिन के का रसाइन के नाम क्या है फिलो क्यून और कमी से कौन सा रोग होता है तो रक्त का ठक्का ना बना रक्त जो हो जाता जमता नहीं है इसके कारण कभी-कभी देखते हैं हमारे सरीर का कट जाता है तो रक्त नहीं जम पाता है और जूर्छ के दवारा इसे प्राप्त किया जा सकता है तो दोस्तों यहीं पे हमारा यह वीडियो समाब तो तहां है अब इस से रिलेटेड जितने भी प्रश्ण बनेंगे मैं वह अगली वीडियो में लेकर आऊंगा ताकि आपसे जब भी एक्जाम में कोई कोशन पुछा जाए वह आपसे नाच शूटे तो मैं आपसे मिलूगा अगली वीडियो में तद तक के लिए जय हिन ववन देमा पर आप